बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जी, मैं इलेक्ट्रिकल के चैनल ओहम में तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ। आज हम ब्रेकर्स के ब्रेकर्स की नेम प्लेट पर लिखी हुई कुछ रेटिंग्स के बारे में बात करेंगे कि ये रेटिंग्स क्यों लिखी होती हैं और इनका क्या मतलब और क्या मकसद होता है। इनमें सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Icu के बारे में। ये भी ब्रेकर की नेम प्लेट पर लिखी होती है Icu। Icu का मतलब होता है ultimate breaking capacity. Ultimate breaking capacity किसी ब्रेकर के बारे में ये बता रही होती है कि जब इससे आगे लगे हुए लोड में कोई फॉल्ट पैदा होता है तो ये अपने अंदर से मैक्सिमम इतना करंट अपने कॉन्टैक्ट्स को या सेल्फ डैमेज के बगैर ये गुजार सकता है। अपने कॉन्टैक्ट्स को ख़राब किए बगैर इतना करंट कुछ देर के लिए ये अपने अंदर से गुजार सकता है। ये किलो एम्पेयर्स में होती है। इसके अलावा लिखी होती है इसके साथ Ics। Ics का मतलब होता है सर्विस ब्रेकिंग कैपेसिटी, यानी जब ब्रेकर को बना लिया जाता है तो इसके ऊपर एक टेस्ट किया जाता है कि जितनी हमने इसकी Icu रेटिंग लिख दी है, आया कि वो रेटिंग उतनी है भी या नहीं। ब्रेकर के ऊपर जितनी वैल्यू Ics की लिखी होती है, इसका मतलब होता है कि ये ब्रेकर बनाकर इतने करंट पे चेक किया जा चुका है, टेस्ट किया जा चुका है। इसके अलावा लिखी होती है Icw। Icw का मतलब होता है विद होल्ड कैपेसिटी, यानी जब किसी ब्रेकर में कोई फॉल्ट आता है तो वो फ़ौरन ही ट्रिप नहीं कर जाता, उसको कुछ देर के लिए उस फॉल्ट को डिटेक्ट करना होता है कि ये शॉर्ट सर्किट है या क्या चीज़ है, वैसे कोई इनरश आया है, तो इसके लिए इसे कुछ देर वेट करना पड़ता है कि ये किस चीज़ का कॉन्टेक्ट, ये किस चीज़ का करंट है, किस वजह से आया है। तो Icw ये डिस्क्राइब कर रही होती है कि ये कितना, कितनी देर के लिए स्टैंड ले सकता है, कितनी देर के लिए होल्ड हो सकता है किसी करंट पर या किसी फॉल्ट पर। और इसके ऊपर लिखा होता है Icm, यानी मेकिंग कैपेसिटी। जब हम किसी ब्रेकर को ऑन करते हैं तो इनरश करंट की वजह से बहुत ज़्यादा करंट गुजरता है इसमें से। किसी ब्रेकर की Icm कैपेसिटी हमें यह बता रही होती है कि जब हम ब्रेकर को ऑन करते हैं तो ये मैक्सिमम इतना इनरश करंट अपने अंदर से गुजार सकता है। Icm क्योंकि ये इसके अंदर से फॉल्ट करंट भी बाज़ का तो गुजर सकता है, इसीलिए इसकी रेटिंग Icu की रेटिंग से डबल या डबल से भी ज़्यादा होती है। बाज़ का तो हम किसी फॉल्ट की वजह से मोटर की जो ट्रिप हुई होती है उसे रीसेट करके चला देते हैं, तो जब चलाते हैं तो वो फॉल्ट उसमें मौजूद तो मौजूद होता है। एक तो उसमें इनरश करंट भी पीक पे जा रहा होता है क्योंकि मोटर स्टार्ट कर रहे होते हैं उस वक्त हम, और दूसरा उसमें फॉल्ट करंट की वजह से बहुत ज़्यादा करंट गुजरता है, डबल से डबल से ट्रिपल करंट गुजरता है जो कि इसके इनरश करंट का। इसलिए उसकी जो होती है मेकिंग कैपेसिटी वो उसकी ब्रेकिंग कैपेसिटी से दो या ढाई गुना ज़्यादा होती है। इसके अलावा ब्रेकर के ऊपर लिखा होता, लिखा होता है Uimp, यानी rated impulse withstand voltage. जब कंपनी ये ब्रेकर बना लेती है तो फिर एक फिर हाई वोल्टेज की एक इम्पल्स देती है इसे। हाई वोल्टेज की एक इम्पल्स देकर ये चेक करती है कि ये कितने वोल्टेज को बर्दाश्त कर सकता है। वो होती है इसकी I M P ultimate U I M P rated impulse withstand voltage. इसके अलावा इसके ऊपर लिखा होता है यू ई यू ई का मतलब होता है कि ऑपरेशन वोल्टेज, जितने वोल्टेज के हम कितने, जितने वोल्टेज के लिए हम किस ब्रेकर को इस्तेमाल कर सकते हैं, ये यू ई में लिखा होता है। और इसमें एक और रेटिंग लिखी होती है जो कि यू आई के नाम से इस्तेमाल होती है, यानी इंसुलेशन वोल्टेज। भी ये कितने वोल्टेज के लिए इंसुलेशन फराहम कर सकता है कि मैक्सिमम कितने वोल्टेज हों तो फिर जाकर इसकी भी इंसुलेशन है जो कि ब्रेक होगी। अगर आपको इस वीडियो की कुछ समझ आई है तो इस वीडियो को लाइक कर दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन करके आप पूछ सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।